कैप्टन अमरिंदर सिंह याद है, पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, वो भी बयान देने लगे, उल्टे पुल्टे बयान वो कभी से करते आए हैं और उनको उनकी औकात पंजाब के लोगों ने अच्छी तरीके से दिखा दी थी, अच्छी तरीके से कि अब तुम्हारा कोई खाना नहीं बचा है यहाँ पंजाब के अंदर, तुम अपना बोरिया बिस्तरा क्लोज कर लो। अभी वही कैप्टन अमरिंदर सिंह एक मुद्दे पर बीच में आ गया, वो जो कनाडा भारत का मुद्दा हो रखा है ना, उसके बीच में आ गया वो। उसके बयान से आप कितना समर्थन रखते हो कितना नहीं रखते वो तो आपके ऊपर है, लेकिन वो जो बयान दे रहा है, कमाल की बात है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह ऐसा बयान दे सकता है। हमें तो यकीन है दे सकते हैं, क्योंकि ये पंजाब के सगे नहीं है, ये दे सकते हैं। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के मामले में भारत को फंसाने की अपनी साजिश में नाकाम होने के बाद से वो बौखलाए हुए हैं। पहले सुनना पूरा एक बार, उसके बाद बताएंगे असली बात क्या है। हालात ये, खालिस्तानी चरमपंथी दिन दहाड़े हिंदू मंदिरों में घुसकर श्रद्धालुओं पर हमला कर रहे हैं और वो अपनी पुलिस की बेशर्मी के साथ पीठ थपथपा रहे हैं। ट्रूडो पर खालिस्तानी आतंकियों के साथ मिले होने के आरोप लगते रहे हैं। ऐसे में दिवंगत पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज का वह एक्शन चर्चा में है जब उन्होंने ट्रूडो को उनकी जगह दिखा दी थी। कैसे जगह दिखाई थी वो सुनना एक मिनट। मामला कुछ यूं है कि खालिस्तानी अलगवादी और आतंकियों का समर्थन हासिल करने के लिए प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो सारी हदें पार कर भी उनका समर्थन कर, कर रहे हैं। हिंदुओं पर लगातार खालिस्तानी हमले कर रहे हैं, मंदिरों पर हमले किए जा रहे हैं। इस पर पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने जस्टिन ट्रूडो पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया कि कनाडा में इस वक्त ऐसी सरकार है जो कि अपने निजी स्वार्थ की पूर्ति के लिए आतंकवाद और अलगाववाद को समर्थन कर रही है। एक आतंकी, ये अमरिंदर सिंह बोल रहे हैं, एक आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की मौत पर जिस प्रकार ट्रूडो भारत पर उंगली उठा रहे हैं, वो अपनी बर्बादी के लिए खुद ही निमंत्रण आमंत्रण दे रहे हैं। ट्रूडो कैसे बर्बाद हो जाएगा पहले तो ये बताओ। और जो उसको समर्थन दे रखा था, जो सिख नेता ने समर्थन दे रखा था, उसने तो अपना समर्थन वापस ले लिया। फिर आप ये बात कैसे बोल सकते हो उन्होंने तो अपना समर्थन वापस ले लिया। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने उस वक्त को याद किया जब सुषमा स्वराज देश की विदेश मंत्री हुआ करती। उन्होंने कहा उस वक्त जस्टिन ट्रूडो ने अपने रक्षा मंत्री को पंजाब के दौरे पर भेजा था, जो कि खालिस्तानी चरमपंथी संगठन वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य था, इसलिए मैंने उनसे मिलने से साफ इनकार कर दिया था। वो रक्षा मंत्री खालिस्तानी आंदोलन से जुड़ा था और उसका पिता वर्ल्ड सिख संगठन का मुखिया था। बाद में जब जस्टिन ट्रूडो भारत के दौरे पर आए तो उन्होंने मुझसे मिलने से मना कर दिया। जस्टिन ट्रूडो ने मना किया ना मिलने से। भी ये बता मिलने तेरे से आएगा कौन, तेरी है कहां पे?
उस वक्त की विदेश मंत्री रही सुषमा स्वराज ने जस्टिन ट्रूडो की इस हरकत पर नाराजगी जाहिर की थी और दो टूक कह दिया था कि तब तक वो पंजाब के दौरे पर नहीं जा सकते जब तक कि वह राज्य के मुख्यमंत्री से मिलने से के लिए तैयार नहीं होते। बाद में भारत सरकार के दबाव के आगे झुकते हुए ट्रूडो ने अमृतसर में मुझसे, कैप्टन अमरिंदर सिंह कह रहा है, मुझसे अपने रक्षा मंत्री के साथ मिले थे। कैप्टन सिंह का कहना है, उस वक्त हमने उन्हें दो टूक कहा था कि कनाडा में ड्रग्स और गैंगस्टरों की भरमार है, वहां पर खालिस्तानी चरमपंथियों का बोलबाला है। हमने ट्रूडो को ऐसे 20 खालिस्तानी आतंकियों का नाम सौंपा था, जिनमें से कई तो ट्रूडो की कैबिनेट में भी शामिल थे। आपको पता है कौन है कैबिनेट के अंदर शामिल, किसका नाम ले रहा है कैप्टन अमरिंदर सिंह, आपको पता है? हो सकता है वो कल को कनाडा का प्रधानमंत्री बन जाए, जिसके बारे में कैप्टन अमरिंदर सिंह बोल रहा है। अगर वो कल को कनाडा का प्रधानमंत्री बन गया, फिर क्या कैप्टन ऐसे ही बोलेगा? कैप्टन अमरिंदर सिंह ऐसे ही बोलेगा क्या? पंजाब में लेके कौन आया था बीजेपी को? थोड़ा कैप्टन अमरिंदर सिंह से पूछो। बादल परिवार हो या कैप्टन अमरिंदर हो, ये सब मिले हुए हैं अंदर खाते, ये किसी को पता नहीं इस बात का। ये सब मतलब आरएसएस की चमचागिरी करने में सबसे आगे रहते हैं, सबसे आगे। जस्टिन ट्रूडो के खालिस्तानी प्रेम के कारण वहां पर दिन दहाड़े हिंदुओं पर हमले किए जा रहे हैं, लेकिन कनाडा की पुलिस खामोश बनी हुई है। फ्रीडम ऑफ स्पीच का हवाला देते हुए ट्रूडो लगातार इन अपराधियों को संरक्षण दे रहे हैं। ट्रूडो की इसी हरकत का असर ये हो रहा है कि भारत के साथ कनाडा के रिश्ते सबसे बुरे दौर में हैं। असल में ट्रूडो भारत को अभी भी राजनीतिक तौर पर कमजोर समझकर अपनी दोस्त जमाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो भूल गए कि वक्त बदल गया है। कैप्टन अमरिंदर सिंह शायद मोदी साहब के बारे में बोल रहे हैं, वक्त बदल गया है। तो मोदी साहब के बारे में यही बता दिया, मोदी साहब विदेश जाते तब क्या करके आते हैं, अडानी के लिए कितनी कंपनियों में हिस्सेदारी लेके आते हैं, कितना नहीं लेके आते। अब देखो इनका मतलब कि कमाल कमाल करते हैं, न्यूज में बड़ा कमाल कर देते हैं ये। मंदिरों में कनाडाई नेताओं के इंटरव्यू पर लगाई रोक, हमले के बाद हिंदू संगठनों ने लिया फैसला, सभी पर रोक लगा दो, कोई ना आए मंदिरों में। तुम करते भी तो है ऐसा, ऐसा तुम करते भी तो हो, करते नहीं क्या? यह इंडिया के अंदर नहीं करते? एस सी बी सी को मंदिर के अंदर जाने से रोक देते हो। और तो छोड़िए आप, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को गर्भगृह में जाने से रोक दिया था, राष्ट्रपति को, भूल गए या याद है? तब यही सिख थे जिन्होंने दरबार साहिब के अंदर बुलाकर राष्ट्रपति को सम्मानित किया था अंदर बुला के। भूल गए या याद है? आपको याद दिलाना पड़ता है, हर एक चीज, एक एक चीज याद दिलानी पड़ती है, तब जाके आपको याद आती है। ये जो एस सी बी सी झंडा उठा रहे ना, हिंदू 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 हिंदू, एक बार तुम मंदिरों में जाकर देख लो, तुम्हारी औकात वहीं पे दिखा देते हैं कि भागो तुम यहां से, तुम हिंदू नहीं हो।
वहीं पे बता देते हैं, तुम्हारे से चंदा चाहिए, तुम्हारे से दंगा चाहिए तो तुम हिंदू हो, नहीं तो तुम कुछ भी नहीं हो, तुम एस सी में तुम्हारे को एकदम से अलग निकाल दिया जाता है। अपने बच्चों के पास, जिसका भी बच्चा कनाडा के अंदर है, अपने बच्चों के पास फोन करके बता दो कि इस इनके चक्कर में नहीं पड़ना, ये हिंदू सिख के चक्कर में नहीं पड़ना है। इस चक्कर में आके और वहां से आप अपनी नौकरी भी गवाओगे, घर के जो तीस चालीस लाख रुपए लगे हुए हैं वो भी गवा दोगे, वो भी गवा दोगे। यहाँ पर तो ये कैप्टन अमरिंदर सिंह जैसे ऐसे बयानबाजी करते रहेंगे, ये कर दिया था, वो कर दिया था, मैं नहीं मिला, वो नहीं मिला। कैप्टन अमरिंदर सिंह की खुद की औकात क्या है? एक सीट भी जीत सकते हैं आज अपने दम पे, एक सीट जीत सकते हैं पंजाब के अंदर? नहीं जीत सकते, क्योंकि पंजाब के लोगों को पता लग चुका है कि इनकी हकीकत में सच्चाई क्या है। सच्चाई क्या है पता हरियाणा वालों को भी लगा था, लेकिन हरियाणा वालों को तो ना पाँच के जी अनाज में मजा आता है। ये पाँच के जी अनाज लेते रहेंगे और इनको चुनते रहेंगे, यहाँ पे ये सब चलता रहेगा। लेकिन पंजाब के अंदर पाँच के जी अनाज नहीं, पंजाब पूरे देश का पेट भरता है, पेट हरियाणा भी भरता है बराबर में, लेकिन हरियाणा के अंदर है ना आदत डाल दी गई है, पाँच के जी अनाज लो और वोट दो, ये आदत डाल दी गई यहाँ पे। लेकिन पंजाब के अंदर अभी ये आदत नहीं लगी है लोगों को, अभी उनको ये आदत नहीं लगी है, इसलिए पंजाब के लोग क्या है, चार कदम आगे रहते हैं, चार कदम आगे। अगर वो कांग्रेस को खो सकते हैं तो झाड़ू को भी खो सकते हैं। आएगी बीजेपी भी नहीं वहां पे, बीजेपी सीट नहीं जीत सकती पंजाब के अंदर। बीजेपी अगर एक भी सीट जीतती ना तो वो जगह याद रख लेना कि उस जगह पे कब्जा हो चुका है इनका, जहां पर भी बीजेपी सीट जीत जाएगी। दोबारा याद दिला रहा हूं, जितने भी हरियाणा के, उत्तर प्रदेश के या राजस्थान के साथी चैनल से जुड़े हुए हैं, अपने बच्चों के पास फोन कर देना कि बेटा इन चीज़ों से दूर रहना, जो ये हिंदू सिख चला रहे हैं ना, इस लफड़े से जितना ज़्यादा दूर रहोगे ना उतना ही फायदे में रहोगे, उतना ही फायदे में रहोगे, कुछ नहीं बिगड़ेगा। वहां पर पुलिस दूध का दूध और पानी का पानी कर देती है। अब जो पकड़े गए हैं, अब ये लोग बोल रहे हैं पुलिस भी खालिस्तानी है। कमाल की बात नहीं है, पूरे कनाडा की पुलिस ही खालिस्तानी होगी। कितने सिख होंगे कनाडा की पुलिस के अंदर? लेकिन देख लो यहाँ पे जो चलाया जा रहा है, और इन लोगों को यकीन है, एक लगा हुआ है पिछले वीडियो पर कमेंट करने में, तुम खालिस्तानियों का समर्थक है क्या, तू उनका समर्थक है क्या? किसका समर्थन करें? तुम हिंदू राष्ट्र मांग रहे हो, तो वो अपना राष्ट्र मांग रहे हैं। या दोनों गलत या दोनों ठीक, एक गलत एक ठीक तो नहीं हो सकता। आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में? क्या या तो दोनों गलत है या दोनों ठीक है? एक को गलत और एक को ठीक दिखाया जा रहा है, ऐसे तो नहीं चलेगा। ये दोगलापना छोड़ के, और दोबारा याद दिला रहा हूँ, अपने बच्चों के पास फोन कर देना, अगर किसी का बच्चा हो ना कनाडा के अंदर, कि बेटा इसी हिंदू हिंदू के चक्कर में नहीं घुसना है, कोई नहीं है ना मंदिरों में घुसने देते ना कहीं घुसने देते, कोई हिंदू हिंदू कुछ नहीं है। आप लोगों की क्या राय है? आप अपनी राय रखना, अपनी राय का इंतजार रहेगा। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों। Official Deepak Fauji YouTube channel, बात हक और सच की करेंगे, हक सच की बात हम करेंगे। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की। गज के आपको वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।